हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोग के साथ नमकीन पारे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो ये कई परतों से मिलके बना है, जो बहुत ही खस्ता बना है और बहुत ही टेस्टी बना है। तो अभी सबके यहाँ होली की तैयारी हो रही है, तो देर ना करते हुए चलते इसे फटाफट बना लेते हैं। आप लोग भी लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी मैदा लिया है, तो आपको जितना भी बनाना हो उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल लेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे, तो अजवाइन से बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है और ये फ़ायदा भी करता है। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी डाल दी है, तो ये सूखा वाला है, आप चाहें अगर फ्रेश वाला हो तो उसे भी धुल के हल्का सा फ्राई करके उसे भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है और अब मैं इसमें छः से सात चम्मच रिफाइंड ऑयल डालूँगी। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो भी नमक वगैरह है ना अच्छे से मिक्स हो जाए। और मिक्स करने के बाद एक बार हाथों में लेके इसे चेक करेंगे कि ये हल्का हल्का बंध रहा है कि नहीं बंध रहा है। तो ये देखिए ये बंध नहीं रहा है, तो मैं पीछे से तीन से चार चम्मच रिफाइंड और डाल दी हूँ, जिससे कि ये बिल्कुल खस्ता बन के तैयार हो। तो फिर से यहाँ पे मैं चेक कर रही थी, तो अब ये देखिए हल्का हल्का बन रहा है। तो इससे ये पता चलता है कि हाँ, अब जो इसका आटा लगेगा ना उससे ये बहुत ही खस्ता बन के तैयार होगा। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार कर लेना है। तो ये देखिए मैंने डो तैयार कर लिया है। अब इसे एक साइड में रखेंगे और यहाँ पे मैंने कटोरी में दो चम्मच मैदा ले लिया है। इसमें पानी डाल के इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो बहुत मोटा पेस्ट नहीं रखना है, थोड़ा पतला ही बनाना है। अब जो मैंने आटा तैयार किया है उसको मैं ऐसे बराबर बराबर पार्ट में बांट ले रही हूँ। तो थोड़ा मैंने मोटा मोटा ही लोई रखा है। अब इसे ऐसे चिकना कर लेंगे और फिर इसे बेल लेंगे। तो इसे रफली आप इसे बेल लीजिए और इसमें परथन लगाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, क्यों क्योंकि ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप लगा भी सकते हैं। तो फ्रेंड ये देखिए मैंने इसे बड़ी सी रोटी जैसा बेल लिया है। अब इस पे जो मैंने लिक्विड तैयार किया है उसको लगा देंगे। इसके साथ ही सूखा आटा ऊपर से डाल देंगे और साइड से इसे ऐसे फोल्ड कर लेना है। फिर से इसके ऊपर लिक्विड लगाएंगे और सूखा आटा लगा के फिर से ऊपर से नीचे से ऐसे फोल्ड कर लेंगे तो ये बिल्कुल चौकोर शेप का हो जाएगा और फिर से इसे बेल लेना है। तो इसे आप जितना लंबा बेल सकते हैं बेल सकते हैं, क्योंकि आप अगर पतला भी बेल देंगे ना तो फिर इसे फोल्ड करते समय ये थोड़ा मोटा हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसे पतले में लंबा सा बेल दिया है। अब इसके ऊपर फिर से लिक्विड को लगाएंगे और सूखा आटा डाल देंगे।
अब इसे दो से तीन फोल्ड जितना भी आपको लंबा छोटा पतला रखना है उसके अकॉर्डिंग आप इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है। और अब यहाँ पे ये ध्यान रखना है ना कि अगर आपका जो लेयर जो बनेगा वो अगर आपको खुला खुला चाहिए तो हल्का सा बेल के और इसे कट कर लेना है। और अगर आपको लगे कि नहीं ये थोड़ा ज़्यादा खस्ता बने, इसकी लेयर ना खुले, अंदर से लेयर बने, तो आप इसे थोड़ा सा दबा के थोड़ा लंबा बेल लीजिए। इससे कि लेयर हल्की हल्की आपस में चिपक जाएगी और हल्का हल्का सा ही अंदर से खुलेगा। अब इसे ऐसे पतले पतले में कट कर लेंगे। तो यहाँ मैं पहले सभी को बना लूँगी, उसके बाद एक साथ ही फ्राई करूँगी। तो ये देखिए यहाँ मैंने ऐसे कट कर लिया है। तो फ्रेंड ये बहुत ही खस्ता बना है और इसे आप लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी इसका जो खस्तापन है कम नहीं होगा और ये ख़राब भी नहीं होगा। अब यहाँ पे ऑयल गर्म हो चुका है। अब यहाँ पे जब ऑयल गर्म हो जाए तो आँच को धीमा करके इसे डाल देंगे और थोड़े टाइम के लिए धीमी आंच पे फ्राई करेंगे, जिससे कि ये अंदर से भी अच्छे से हो जाए। और उसके बाद आँच को मीडियम करके जितना भी रेडिश रखना है उतना इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए ये फ्राई हो चुका है, इसे अब मैं निकाल ले रही हूँ। इसी तरह सभी को फ्राई करके रख लेंगे। तो तोड़ने पे ना इसकी लेयर बहुत ही अच्छी लग रही थी और खाने में बहुत ही मज़ा आ रहा था। तो ये देखिए ऊपर से थोड़ी थोड़ी लेयर पता चल रही है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी बना है। अब यहाँ पे मैंने दूसरे तरह की मठरी फटाफट बना ली है, ये बिल्कुल सादी वाली मैं बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मैदा, रिफाइंड डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल देंगे, अजवाइन डाल देंगे और मंगरेल डाल देंगे, इसे कलौंजी भी बोलते हैं। इन सभी चीज़ों को डाल के फटाफट मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए डो तैयार हो चुका है, इसे भी बराबर बराबर डिवाइड करके बांट लेंगे। और ऐसे मैंने रफली फटाफट जो है बेल लिया था और इसे आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से तिकोना कट कर लिया था। तो फ्रेंड ये बिल्कुल भी नहीं चिपकता और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, चाहे तो आप इसे कैसे भी इसका यूज कीजिए। और फिर यहाँ पे मैंने इसे भी फ्राई कर लिया है। तो इसे भी पहले धीमी आंच पे फ्राई करेंगे थोड़े टाइम के लिए, फिर आँच को थोड़ा मीडियम करके और इसे अच्छे से जितना भी रेडिश रखना है फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए बनके तैयार हो चुका है। इसे चाहे तो आप सादा भी खा सकते हैं या इसे और चटपटा बनाने के लिए ऊपर से काला नमक और चाट मसाला, लाल मिर्च का पाउडर वगैरह डाल सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा डाल दिया था। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी बना है। तो आप भी कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में।